सक्सेस जानकी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए UPPSC Polytechnic Lecturer का जो आपका पेपर हुआ बाईस दिसंबर 2021 को, उसका दोस्तों जो जीएस का पार्ट है वह प्रश्न पत्र लेकर आया हूँ। यह प्रश्न पत्र दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा उन छात्रों के लिए जो UPPSC AE की तैयारी कर रहे हैं और उनकी परीक्षा बहुत जल्दी होने वाली है। क्योंकि दोस्तों पैटर्न की बात करें तो UPPSC AE का जो पैटर्न है और UPPSC Polytechnic Lecturer का जो पैटर्न है, मतलब सिलेबस है जीएस और हिंदी की लगभग सेम है। लगभग क्या बात है दोस्तों, सौ परसेंट सेम ही है। तो अगर आप इन प्रश्नों को देख कर जाते हैं या आप पैटर्न को समझ के जाते हैं तो आपकी तैयारी जो है वह और भी अच्छी होगी। तो आइए देख लेते हैं प्रश्नों को और उनके सटीक उत्तर। तो पहला प्रश्न आपका पूछा गया था, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश का एक प्रमुख वन्य जीव अभ्यारण्य है, निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? तो आपको पता होना चाहिए जो चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य है ये आपका उत्तर प्रदेश के चंदौली जनपद में स्थित है, मतलब ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपका पूछा गया था विशेषाधिकार समिति में कितने सदस्य होते हैं? तो सदस्यों की बात करें तो इसमें होते हैं पंद्रह सदस्य, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है, पंद्रह आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तीसरा प्रश्न आपका था, अक्टूबर 2021 में घोषित नोबेल शांति पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ। आपके ऑप्शन यहाँ पर हैं, पहला दिया गया मारिया रेसा तथा दिमित्री मुराटोव ने संयुक्त रूप से ये पुरस्कार जीता। जी ये तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला आपका राइट है। दूसरा कूट दिया गया इस वर्ष के पुरस्कार के दोनों विजेता पत्रकार हैं। जी हाँ, मारिया रेसा और दिमित्री मुराटोव जो हैं ये पत्रकार के रूप में शांति नोबेल पुरस्कार जीते हैं और दोनों ने साथ में इस पुरस्कार को जीता है। मतलब ऑप्शन नंबर ए, मतलब ऑप्शन नंबर सी जो है एक और दो दोनों आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया, निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान करता है? तो राष्ट्रपति की बात करें क्षमादान शक्ति जो दिया गया राष्ट्रपति को अधिकार, वो दिया गया अनुच्छेद बहत्तर से, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। अगला प्रश्न आपका, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? यहाँ पर त्रिपुरा दिया गया है, मिजोरम दिया गया, मणिपुर दिया गया और पश्चिम बंगाल दिया गया है और इनको कोड के रूप में प्रोवाइड किया गया है। मतलब ये कहा गया है कि पहला, दूसरा, तीसरा आपका जो राज्य है वह सही है, या फिर दूसरा, तीसरा, चौथा सही है, या फिर पहला, दूसरा, चौथा सही है, या फिर पहला, तीसरा, चौथा सही है। तो आपको पता होना चाहिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें आपका गुजरात है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, त्रिपुरा है, मिजोरम है, झारखंड है और आपका पश्चिम बंगाल है।
लेकिन मणिपुर नहीं है। और ऑप्शन में तीसरा जो है मणिपुर दिया, मतलब ये आपका तीसरा जो है वह गलत है। तो जहाँ जहाँ पर तीसरा होगा वो आपका उत्तर गलत होगा। जहाँ पर बी में देखिए तीसरा दिया, दूसरा तीसरा मतलब ये गलत है। डी में देखिए पहला तीसरा चौथा मतलब डी भी गलत है। ए में भी वही दिया पहला दूसरा तीसरा मतलब ये भी गलत है। लेकिन ऑप्शन नंबर सी है पहला मतलब त्रिपुरा और दूसरा मतलब मिजोरम और चौथा मतलब पश्चिम बंगाल, मतलब ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पर तो छठा प्रश्न जो है वो वेद दिया गया है, सूची मिलाना आपको करना है कि कौन सा वेद किस ब्राह्मण से संबंध रखता है। तो बात करें ऋग्वेद की, तो ऋग्वेद आपका जो है वह कौशितकी ब्राह्मण से संबंध रखता है, मतलब ए का जो आपका है वह दूसरा है, ए का दूसरा हो जाएगा। यजुर्वेद की बात करें तो ये आपका शतपथ ब्राह्मण से संबंध रखता है, तो मतलब बी का तीसरा हो जाएगा। सामवेद जो आपका है ये आपका है पंचविश ब्राह्मण से, मतलब सी का चौथा हो जाएगा। और अथर्ववेद जो बचा आपका वो आपका है गोपथ ब्राह्मण से, मतलब चौथा का मतलब डी का पहला। तो ए का दूसरा अगर आप देखेंगे तो उस, उसके बाद मान लीजिए ए का दूसरा ए में भी है और सी में भी है। उसके बाद बी का यजुर्वेद का तीसरा, तो बी का तीसरा आपका ऑप्शन नंबर ए में है। देखिए तो मतलब आपका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है, भारतीय संविधान के किस भाग में संघ राज्य संबंध बताया गया है? तो भाग 11 में संघ राज्य का संबंध बताया गया, आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट है। और अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद 245 से लेकर दो सौ चौवन में इसका जिक्र किया गया है। आठवां प्रश्न है दोस्तों, अक्टूबर 2021 में हुए चुनाव में निम्नलिखित में से कौन सा देश 2022-24 की अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के लिए चुना गया है? ज़्यादातर ये जो आपका पेपर हुआ है अक्टूबर से ही करंट अफेयर के प्रश्न पूछे गए हैं, इस बात को भी आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र परिषद के लिए चुना गया जो देश आपका है वो आपका है होंडुरास। ऑप्शन नंबर जो आपका ए है वो आपका राइट आंसर है। अगले प्रश्न की बात करें, नौवां जो आपका है, भारत की संविधान सभा का परामर्शदाता कौन था? तो यहाँ पर परामर्शदाता के पूछा जा रहा है तो श्री बी एन राव, मतलब सी आपका राइट आंसर होगा। बी एन राव जो आपके थे भारतीय संविधान के परामर्शदाता थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। यूपी ट्रिपल एस सी पेट का जो एग्जाम हुआ था वहां पर भी ये प्रश्न पूछा गया था, तो आप इन प्रश्नों को देखकर जाइएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। UPPSC AE का जो एग्जाम आपका होने वाला है उसके नज़रिए से ये पैटर्न बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। दसवां जो प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा क्रांतिकारी काकोरी ट्रेन कांड से संबंध नहीं है? तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि काकोरी कांड आपका हुआ कब था और कहाँ से कहाँ के बीच ये घटना घटी थी। तो सहारनपुर से लखनऊ के बीच ये घटना घटी थी सन 1925 में, और जो, जो इसमें इन्वॉल्व थे वो आपके थे राजेंद्र लाहिड़ी, अशफाक उल्लाह खां और रोशन सिंह, मतलब ऑप्शन ए, बी और डी ये तीनों आपके उसमें इन्वॉल्व थे, लेकिन पूछा नहीं था, तो नहीं था का मतलब Khudiram Bose, option number C इसका राइट है। ग्यारहवां प्रश्न आपका है, एक भारत श्रेष्ठ भारत की घोषणा कब की गई? तो इसकी घोषणा की गई थी 2015 में। ऑप्शन नंबर जो आपका है बी वह राइट है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है, किस चोल शासक के शासनकाल में प्रथम व्यापारिक प्रतिनिधि मंडल चीन भेजा गया था? तो राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपका, नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 को संसद ने किस तिथि को पारित किया? तो यहाँ पर संसद की बात किया जा रहा है तो मतलब संसद में आपके लोकसभा और राज्यसभा दोनों आते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले 10 दिसंबर 2019 को आपका लोकसभा से पारित किया गया था, उसके बाद 11 दिसंबर 2019 को आपका राज्यसभा से पारित किया गया, और जैसे राज्यसभा से पारित हो गया तो वही डेट आपका जो है संसद में नागरिकता, नागरिकता संशोधन 2019 को बिल को भी पारित कर दिया गया, मतलब 11 दिसंबर 2019 आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका पूछा गया, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से चार प्रश्न आपके बन जाते हैं। अगर आप अभ्यारण्य की बात करें तो यहाँ से चार प्रश्न आपके बन जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पर पूछा गया कौन सा सम्मिलित नहीं है। तो महावीर स्वामी अभ्यारण्य जो आपका ये जनपद ललितपुर में है, मतलब ऑप्शन नंबर ए ये तो सही है, लेकिन पूछा कौन सा नहीं है। और अगला जो आपका है वो आपका पूछा गया है लाख बहोसी अभ्यारण्य, ये आपका कहाँ पर, ये जनपद कन्नौजपुर में भी, ये भी आपका right answer option number B भी इसका राइट है। और अगला जो आपका किसानपुर वन्यजीव अभ्यारण्य, जी यही, यही गलत है, ये बलरामपुर में नहीं है, ये आपका जो है ये लखीमपुर खीरी में है। तो आपको ये नोट कर लीजिए, ये लखीमपुर खीरी में बलरामपुर में नहीं है, यही आपका राइट आंसर होगा। और कैमूर अभ्यारण्य जो आपका मिर्जापुर एवं सोनभद्र जनपद में है, मतलब ऑप्शन नंबर डी ये तो है। राइट आंसर जो होगा नहीं है पूछा है तो किसानपुर वन्यजीव अभ्यारण्य ऑप्शन नंबर सी इसका राइट होगा, ये आपका लखीमपुर खीरी में है। आइए देख लेते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न को। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, अक्टूबर 2021 में कुशीनगर में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे उद्घाटन के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन आपका लैंड करने वाली पहली उद्घाटन फ्लाइट श्रीलंका एयरलाइंस की थी, जी ये तो राइट है। कुशीनगर इंटरनेशनल हवाई अड्डे पर जो पहली फ्लाइट लैंड की थी वो आपकी श्रीलंका से आई थी। दूसरा, कुशीनगर उत्तर प्रदेश का चौथा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है, जी नहीं, ये ऑप्शन जो आपका वो गलत है। कुशीनगर जो आपका है वह चौथा नहीं दोस्तों तीसरा इंटरनेशनल हवाई अड्डा था उत्तर प्रदेश का। चौथा आपका जो है वह अयोध्या में बनने जा रहा है। अब बात करें पांचवें की तो आपका जो है जेवर एयरपोर्ट जो बनने जा रहा है वो आपका पांचवा होगा। तो कुशीनगर तीसरा, मतलब ऑप्शन नंबर कूट का केवल ए आपका राइट आंसर होगा।
सोलहवां प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत के सौवें स्वच्छ शहर के रूप में चुना गया? सौवें शहर की बात की, की जा रहा है तो आपको पता बता दें, उत्तर प्रदेश के आगरा शहर को स्वच्छ सर्वेक्षण शहर में प्रथम स्थान दिया गया था, ये भी आप नोट कर लीजिए। और मध्य प्रदेश को दूसरा स्थान दिया गया था और तमिलनाडु को तीसरा। लेकिन यहाँ पर सौवां जो सौ शहरों की सूची जारी की गई थी उसमें सौवां स्थान पाया था आपका मेघालय की जो राजधानी थी शिलांग। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, शिलांग। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपका है, भारत में मजदूर आंदोलन को संगठित करने का श्रेय दिया जाता है किसे? तो श्रेय दिया जाता है नारायण मेघजी लोखंडे द्वारा, जो 1890 में ये आंदोलन संगठित किया गया था। मतलब ऑप्शन नंबर जो आपका है वह बी राइट है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से कौन अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का एक द्वीप नहीं है पूछा है। तो आपको बता दें जो रूटलैंड है और नारकोंडा है और बोम्पोका है, ये तीनों हैं। मतलब रूटलैंड, नारकोंडम और बोम्पोका, ये तीनों आपके अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के एक द्वीप हैं। लेकिन जो आपका अमीन द्वीपी द्वीप ये आपका नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट होगा, ये आपका लक्षद्वीप में पड़ता है, ये भी आप नोट कर लीजिए। उन्नीसवां प्रश्न आपका, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किस वर्ष हुआ था? तो आपको बता दें 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था और इसके जो अध्यक्ष होते हैं भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री होते हैं और इस समय आपके नरेंद्र मोदी जी हैं। तो मतलब ऑप्शन नंबर जो आपका बी है उन्नीस सौ बावन आपका राइट आंसर होगा। देखते हैं अगला प्रश्न। बीसवां प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन अक्टूबर 2021 में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनी? तो आपको बता दें ये कारनामा करने वाली हरियाणा की अंशु मलिक थी, जो बावन केजी भार वर्ग के फाइनल में रजत पदक जीत कर एक इतिहास रच दिया। हालांकि फाइनल वो नहीं जीत पाए, लेकिन उन्होंने रजत पदक जीत कर भारत का नाम रोशन कर दिया। तो अंशु मलिक ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट है। ये आपके हरियाणा के हैं, ये भी नोट कर लीजिए क्योंकि ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपका, साहित्य के संरक्षक जहांगीर ने किसे पंडित राज की उपाधि से सम्मानित किया था? तो बता दें आपको, जगन्नाथ को जहांगीर ने पंडित राज की उपाधि दी थी और जगन्नाथ जो है वह हमारे वाराणसी जिले से संबंध रखते हैं। उनका जो जन्म हुआ था वो वाराणसी में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है, जगन्नाथ। ये अगर आपको नोट करना है तो ये भी आप लिख सकते हैं, जगन्नाथ का जो जन्म है वाराणसी में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था।
देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न की बात करें, यहाँ पर दिया गया निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उन्हें कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर कुछ, यहाँ पर देखिए घटना दिया गया, Simon commission, cabinet mission plan, संविधान निर्माती सभा की प्रथम बैठक, भारत छोड़ो आंदोलन। तो आपको सीरियल वाइज सेट करना है। तो आपको पता होना चाहिए साइमन कमीशन जो भारत आया था वो आपका आया था नवंबर 1927, नवंबर 1927 में साइमन कमीशन आया था। कैबिनेट मिशन की आपको पता होना चाहिए ये आपका आया था 24 मार्च 1946, 24 मार्च 1946 में आपका कैबिनेट मिशन आया था। और भारतीय निर्माती सभा की प्रथम बैठक का आपको पता ही होगा 9 दिसंबर, ये आपका 9 दिसंबर 1946। और जो आपका भारत छोड़ो आंदोलन ये आपका 8 अगस्त 1942 में, 8 अगस्त 1942। तो अगर आप देखेंगे सबसे पहले आपका जो 27 में आया था, ये पूछा है कालक्रमानुसार पहले पे आएगा आपका साइमन कमीशन नवंबर 1927, तो पहले पे आएगा साइमन कमीशन, उसके बाद आपका आएगा भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त उन्नीस सौ बाईस, मतलब दूसरे पे आएगा भारत छोड़ो आंदोलन, मतलब पहला चौथा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए देखिए मिल रहा है पहला चौथा। उसके बाद दूसरे पे आप, आपका जो तीसरे नंबर पर आएगा वो आपका आएगा कैबिनेट मिशन प्लान, क्योंकि ये 24 मार्च उन्नीस सौ छियालीस को पहले आ गया था, तीसरे पे आ जाएगा। फिर जो चौथे नंबर पर आपका आएगा वो आपका संविधान सभा की प्रथम बैठक हो जो हो वो आपकी हुई थी 9 दिसंबर को, मतलब कि ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है। देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पर तो कूट आधारित प्रश्न है, यहाँ पर खनिज पदार्थ दिए गए और कहाँ से उनके खान कहाँ पर हैं ये पूछा गया है। तो बात बता दें आपको तांबा की, तांबा की बात करें तो ये आपका, ये आपका तलोजा में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर जो आपका, सॉरी आप जो ए है तांबा, ये आपका तलोजा में पाया जाता है। लौह अयस्क की बात करें तो ये आपका पाया जाता है बैलाडीला में, लौह अयस्क आपका बैलाडीला में पाया जाता है। और मैंगनीज की बात करें तो ये आपका पाया जाता है बालाघाट में। सी का हो जाएगा दूसरा, और अभ्रक जो आपका नल-, नेल्लोर आपका ये जो डी है वो आपका सामने सामने है, डी का चौथा। तो यहाँ पर अगर आप मिलान करेंगे, ए का तीसरा, यहाँ पर देखिए ए का तीसरा है, बी का आपका पहला, तो ऑप्शन नंबर डी, ए का तीसरा, बी का पहला, सी का दूसरा और डी का चौथा, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए तथा उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर वही दिया गया है कि कौन सा जो घटना या कौन सा जो निर्माण कार्य है वह कब पूर्ण किया गया था।
अगला महत्वपूर्ण प्रश्न तो चौबीसवां नंबर का निम्नलिखित घटना पर विचार कीजिए तथा उनके कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर कुछ घटनाएं दिए गए, मतलब कुछ निर्माण कार्य दिए गए हैं, उनको आपको कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है। तो पहले पे आप ले लीजिए ढाई दिन का झोपड़ा दिया गया है, इसका निर्माण किया गया था ग्यारह सौ निन्यानवे में, ये कंप्लीट हो गया था। नींव रखी गई थी ग्यारह सौ बानवे में, और जो निर्माण कार्य इसका कराया गया था वह कराया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा। और ये कहाँ पर है ये भी आप नोट कर लीजिए, राजस्थान के अजमेर जिले में है। दूसरा आपका कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? पहले आप नोट करिए बारह सौ छः में इसका निर्माण कराया गया था, ये भी कराया गया था कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा, ये आपका दिल्ली में है, ये आप नोट कर लीजिए। सीरी फोर्ट की बात करें तो ये तेरह सौ तीन में इसका निर्माण किया गया था और इसका निर्माण कराया था खिलजी ने, ये भी आपका दिल्ली में है, ये भी आप नोट कर लीजिए। और सुल्तान गढ़ी का निर्माण की बात करें तो ये आपका बारह सौ इकतीस में है, इसका निर्माण कराया था इल्तुतमिश ने, ये भी आपका दिल्ली में है। जितना मैंने आपको व्याख्या किया है वो भी आप नोट कर लीजिए। ढाई दिन का झोपड़ा ये कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा ग्यारह सौ निन्यानवे में राजस्थान के अजमेर जिले में है। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद की बात करें तो बारह सौ छः में इसका निर्माण, इसका भी निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा, ये आपका दिल्ली में है। सिरी फोर्ट की बात करें तेरह सौ तीन में, ये आपका दिल्ली में इसका निर्माण खिलजी ने करवाया था। और सुल्तानगढ़ी की बात करें तो बारह सौ इकतीस में इसका निर्माण इल्तुतमिश ने कराया था, ये भी आपका दिल्ली में है। तो अगर आप कालक्रमानुसार देखेंगे तो ग्यारह सौ निन्यानवे मतलब ढाई दिन का झोपड़ा पहले पे आएगा, उसके बाद आपका क्या बारह सौ छः मतलब कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद बारह सौ छः आएगा, तो सी देखेंगे आपका राइट आंसर है। फिर आएगा बारह सौ इकतीस चौथा, फिर तेरह सौ तीन, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न।
अंतिम प्रश्न आपका था, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोविड नाइन्टीन को कब महामारी घोषित किया? तो जैसा कि आपको पता है 2020 में कोविड नाइन्टीन का जो प्रकोप था वह भारत में हावी हो चुका था। तो 11 मार्च 2020 को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने इसे महामारी घोषित कर दिया और डेट था आपका 11 मार्च 2020, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट है। तो दोस्तों ये रहा UPPSC polytechnic lecturer का जो आपका पेपर हुआ था बाईस दिसंबर 2021 को, उसका कंप्लीट जीएस का सोल्यूशन। और दोस्तों ये जो सोल्यूशन है दोस्तों ये आपका हेल्प करेगा जो आपका UPPSC AE का एग्जाम होने वाला है, क्योंकि दोस्तों सेम पैटर्न पे ये पेपर भी है, कोई ऐसा नहीं कि पैटर्न चेंज हो, सेम पैटर्न पे आपका भी एग्जाम कराया जाता है, उतने ही प्रश्न पूछे जाते हैं, चाहे हिंदी हो या जीएस हो। तो आप तैयारी अच्छे से करके जाइए, पैटर्न को आप समझ लीजिए, चैनल से जुड़े रहें अगले अपडेट तक। अगला अपडेट आपको जल्दी मिलेगा। जय हिंद।